आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपके लिए साइकोलॉजी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए साइकोलॉजी की एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम आपके लिए 300 प्लस क्वेश्चंस लेके आएंगे। हम हम अपने हर लेक्चर्स में 30 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे ताकि आपके एग्जाम से पहले पहले 300 प्लस क्वेश्चंस आप हम रिवाइज कर सकें। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिदर्शन का सिद्धांत किसने दिया? हमारे पास थॉमसन जो थे उन्होंने प्रतिदर्शन का सिद्धांत दिया। प्रतिदर्शन का जो सिद्धांत दिया थॉमसन ने, उसे सैंपलिंग थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस के नाम से भी जाना जाता है। थॉमसन के इस सिद्धांत को परिचयन का सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि परिचयन का सिद्धांत किसने दिया? तो परिचयन का सिद्धांत भी जो है थॉमसन ने दिया और प्रतिदर्शन का सिद्धांत भी जो है थॉमसन ने दिया, क्योंकि प्रतिदर्शन के सिद्धांत को ही प्रतिचयन का सिद्धांत कहते हैं। तो हम जान लेते हैं कि जो थॉमसन का प्रतिदर्शन का सिद्धांत था वो होता क्या है। व्यक्ति का प्रत्येक कार्य निश्चित योग्यताओं का प्रतिदर्श होता है। किसी भी विशेष कार्य को करने में व्यक्ति अपनी मानसिक योग्यताओं में से कुछ का प्रतिदर्श के रूप में चुनाव करता है, क्योंकि जब व्यक्ति कोई कार्य करता है तो उसके लिए अपनी योग्यताओं का प्रयोग करता है, लेकिन वह अपनी संपूर्ण योग्यताओं का प्रयोग ना करके केवल एक प्रतिदर्श का, मतलब एक लिमिटेड जो उसकी योग्यता है उसका प्रयोग करता है, उसे हम प्रतिदर्शन का सिद्धांत कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक ने सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो अल्बर्ट बंदूरा जो थे उन्होंने सामाजिक अधिगम का सिद्धांत हमारे पास दिया। उन्होंने कहा व्यक्ति अवलोकन, नकल व आदर्श व्यवहार के प्रतिमान के माध्यम से एक दूसरे से सीखते हैं। समाज द्वारा स्वीकार किए जाने वाले व्यवहार को ही उन्होंने सामाजिक अधिगम कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्बलन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो पुनर्बलन जो सिद्धांत था हमारे पास बी एफ स्किनर ने दिया। जो बी एफ स्किनर थे वो अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने क्रिया प्रस्तुत अनुबंध का सिद्धांत और पुनर्बलन का सिद्धांत और यांत्रिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया, क्योंकि जो पुनर्बलन का सिद्धांत है उसी को क्रिया प्रस्तुत अनुबंध का सिद्धांत भी कहा जाता है और यांत्रिक सिद्धांत भी कहा जाता है। तीन जो इसके नाम है अलग अलग, क्रिया प्रस्तुत अनुबंध का सिद्धांत, पुनर्बलन का सिद्धांत और यंत्रीय अनुकूलन का सिद्धांत भी इसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने क्रिया प्रस्तुत अनुबंध का सिद्धांत प्रतिपादित किया? तो ये हमारे पास बी एफ स्किनर थे, अभी अभी हमने इसको डिस्कस किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहारवाद की सबसे पुरानी विधि कौन सी है? तो अंतर्दर्शन विधि जो है व्यवहार की, व्यवहारवाद की सबसे पुरानी विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकोलॉजी शब्द किस भाषा से लिया गया है? साइकोलॉजी शब्द जो है ग्रीक भाषा से लिया गया है। साइकोलॉजी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, साइको प्लस लोगोस। साइको का अर्थ है आत्मा और लोगोस का अर्थ है ज्ञान। यहां से भी क्वेश्चंस एग्जाम में बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अवस्था में बालक हंसता कम और मुस्कुराता ज्यादा है? तो उस अवस्था को हम कहते हैं उत्तर बाल्यकाल अवस्था।
ठीक है, उत्तर बाल्यकाल अवस्था में बालक हंसता कम और मुस्कुराता ज्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक ने सक्रिय अनुबंधन अनुबंध का सिद्धांत दिया? तो बी एफ स्किनर जो थे उन्होंने ही हमारे पास सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत दिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के द्विखंड सिद्धांत किसने दिया? जो व्यक्तित्व का द्विखंड सिद्धांत था स्पीयरमैन ने दिया। इसका राइट आंसर रहेगा स्पीयरमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयास एवं भूल विधि किसने दी? या प्रयास एवं भूल विधि जो सिद्धांत है किसने दिया? थॉर्नडाइक ने जो है हमारे पास प्रयास तथा भूल सिद्धांत का प्रतिपादन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम बुद्धिलब्धि को किसने परिभाषित किया? विलियम स्टर्न्स जो थे उन्होंने सर्वप्रथम बुद्धिलब्धि को परिभाषित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास बन जाता है, बुद्धिलब्धि की गणना करने का सूत्र क्या है? बुद्धिलब्धि की गणना करने का सूत्र है मानसिक आयु अपॉन वास्तविक आयु मल्टीप्लाई हंड्रेड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरचनावादी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? जो संरचनावादी संप्रदाय के प्रवर्तक हैं विलियम वुंट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुबंध के गोचर की शुरुआत किसकी किसने की? तो ये पेवलोव जो थे उन्होंने अनुबंध के गोचर की शुरुआत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्बर्ट बंदूरा के सामाजिक सिद्धांत की कितनी अवस्थाएं हैं? इसकी चार अवस्थाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत किसने दिया? कोहलर जो थे उन्होंने अंतर्दृष्टि और सूझ का सिद्धांत दिया। जो गेस्टाल्टवाद थे उन्होंने अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत दिया। जो कॉलर थे उसमें ही आते हैं वर्दिमर कॉलर जो हैं, इन्होंने गेस्टवाद गेस्टाल्टवाद का सिद्धांत दिया और उसे अंतर्दृष्टि का सिद्धांत भी कहते हैं या सूझ का सिद्धांत भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक के समाजीकरण की सबसे पुरानी महत्वपूर्ण संस्था है। तो परिवार परिवार जो है बालक के समाजीकरण की सबसे महत्वपूर्ण संस्था है, या हम बोल सकते हैं कि जो समाजीकरण है वो परिवार जो है उसकी प्रथम सीढ़ी है, क्योंकि जो समाजीकरण है बच्चा किस तरह से व्यवहार करेगा सबसे पहले जो है परिवार से ही सीखता है, इसलिए बालक के समाजीकरण की सबसे महत्वपूर्ण संस्था जो है परिवार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा मनोविज्ञान मन का विज्ञान है? अरस्तु जो थे उन्होंने मनोविज्ञान को मन का विज्ञान कहा और उन्होंने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान भी कहा। अरस्तु ने ही कहा मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में मनोविज्ञान है, तो वर्तमान समय में जो मनोविज्ञान है व्यवहार का विज्ञान उसे हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख उद्देश्य क्या है? शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख उद्देश्य है बाल केंद्रित शिक्षा का विकास या बालक का सर्वांगीण विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंसिपल ऑफ द साइकोलॉजी के लेखक कौन है?
तो विलियम जेम्स जो थे उन्होंने प्रिंसिपल्स ऑफ द साइकोलॉजी नामक पुस्तक लिखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्सरी पद्धति के जनक कौन है? मारिया मॉन्टेसरी जो है ये नर्सरी पद्धति के जनक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत किसने दिया? पेवलव ने जो है, पेवलव जो है उन्होंने अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिया प्रस्तुत अनुबंध का सिद्धांत किसने दिया? ये अभी हमने डिस्कस किया। तो क्रिया प्रस्तुत अनुबंध का जो सिद्धांत है बी एफ स्किनर ने हमारे पास दिया। जीन पियाजे किस विचारधारा से संबंधित थे? संज्ञानात्मक विचारधारा से संबंधित थे जीन पियाजे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन पियाजे किस देश के निवासी थे? तो स्विट्जरलैंड के जो निवासी थे जीन पियाजे थे हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कीमा सिद्धांत के जनक कौन है? काफी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। जीन पियाजे जो है स्कीमा मनो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलबर्ग का विकास सिद्धांत किससे संबंधित था? कोलबर्ग जो थे उन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत हमारे पास दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास किन दो योगदानों का परिणाम है? वंशानुक्रम वह वातावरण जो है मानव विकास इन दो योगदानों का परिणाम है, क्योंकि जो मानव है या बच्चा है वो एक तो वंशानुक्रम पर आधारित होता है, एक तो उसका जो वातावरण है, उसका जो आस पड़ोस का जो क्लाइमेट है उस पर उसका इफेक्ट सबसे ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। तो मानव विकास किन दो योगदानों का परिणाम है? वंशानुक्रम एवं वातावरण का परिणाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन का प्रयोग किसके सम्मानार्थ में किया? गिलफोर्ड जो थे उन्होंने अभिसारी चिंतन पद्धति का जो प्रयोग है वो सृजनात्मकता के लिए किया। फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी साइकोलॉजी की वीडियो पाँच सेकंड्स। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड सर्कल्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you.